मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम सब यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं एक बार फिर से हमारा एक टॉपिक करने के लिए, और जिसका नाम है fraction. ठीक है, क्या है हमारे टॉपिक का नाम? fraction. fraction क्या है, क्या होता है fraction, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। fraction क्या है? अ number, एक ऐसा number, कैसा number? जो कि एक्सप्रेस्ड किया जाता है, मतलब कि लिखा जाता है, expressed as a quotient. Quotient क्या होता है? जब हम किसी number को किसी से डिवाइड करते हैं तो जो ऊपर का number आता है उसको लिखते हैं कोशेंट। तो हमने एक fraction को एक ऐसे number में एक्सप्रेस करना है जिसमें हमें क्या कुछ मिलेगा, इन विच, उस fraction के अंदर क्या होगा, इन विच अ न्यूमिनेटर। अभी मैं बताऊंगी न्यूमिनेटर क्या होता है, ठीक है। न्यूमिनेटर इज डिवाइडेड, उसको हम डिवाइड करेंगे बाय अ denominator से, ठीक है। किससे डिवाइड करना है हमने? denominator से। अभी क्या मतलब हुआ इसका, fraction क्या हुआ? fraction में क्या है, एक number है, कोई भी एक number है, उसको हमने क्वोशेंट में एक्सप्रेस करना है जिसमें एक numerator है और denominator है। लाइक that, जैसे कि अभी हम बात करते हैं P by Q, यहाँ पर P क्या है हमारा? न्यूमिरेटर। क्या है P हमारा? न्यूमिरेटर। और ये जो लाइन बीच में हमने लगाई है इसको बोलते हैं fraction बार, fraction बार। और जो ये Q आएगा ये है हमारा denominator. क्या है? denominator. क्या मतलब हुआ इस बात का कि हमने कोई भी एक number लिया, जैसे कि हमने लिया फाइव बाय टू, यहाँ पर फाइव हमारा क्या रहेगा? न्यूमिरेटर। ये क्या है हमारी? fraction बार। और जो टू है हमारा वो है हमारा denominator. क्या है टू हमारा? denominator. अब fraction कैसे बनता है, fraction क्या है ये तो हमें समझ में आया, न्यूमिनेटर और denominator के में लिखते हैं उसको, denominator और denominator में हम उसे लिखते हैं। बट क्या होता है, a fraction is a part of whole number. Like as अगर हमारे पास मान लीजिए एक चपाती है, complete chapati, we have a complete chapati, और हम कई बार मम्मा को क्या बोल देते हैं, मम्मा मुझे तो बस ये हाफ चपाती खानी है, कितनी खानी है मुझे, ये हाफ खानी है। तो अगर मैं maths की भाषा में बोलूँ, maths की लैंग्वेज में हम बात करें, तो आप मम्मा को क्या बोलेंगे कि हमने कितनी चपाती खाई है, कितना कंप्लीट पोर्शन कितना है, वन।
और इस वन के हमने कितने पार्ट कर दिए? टू, एक ये ऊपर वाला और एक ये नीचे वाला। आपने कौन सा वाला ईट किया? ये वाला खाया और ये वाला मम्मा को वापस कर दिया। तो आपने कितनी चपाती खाई है? वन पार्ट खाया, कितने parts में से? टू parts में से, ठीक है। आपने कितना पार्ट खाया? वन पार्ट खाया टू parts में से। ओके, अभी मुझे बताइए, अगर इस चपाती में से मैं फोर पार्ट कर दूं, ठीक है, और आप मम्मा को बोलो कि मम्मा मैंने ये तो चपाती खा ली बट ये मुझसे नहीं खाई जा रही है, ठीक है, तो हमने कितनी चपाती खाई है? थ्री बाय फोर। तो ये हमारा क्या होता है? fraction होता है कि हमने एक कंप्लीट whole पार्ट में से कितना पार्ट हमने यूज़ किया और कितना हमने लेफ्ट छोड़ दिया, ठीक है। ओके, उसके बाद हमारे पास क्या होते हैं? fraction में होते हैं लाइक fraction, लाइक fraction होता है और unlike fraction होता है, ठीक है, unlike fraction होता है। fraction में क्या रहता है? लाइक fraction में जिसमें हमारा नीचे का number सेम रहता है, यानी कि three by four, five by four, और जिसमें नीचे का number सेम नहीं रहता है वो होता है हमारा unlike fraction, ठीक है। बाकी इसकी जो डिटेल्ड video है वो उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, क्योंकि वो video मैंने ऑलरेडी पहले से बनाई हुई है। किसके टॉपिक पे बनाई है? लाइक fraction और unlike fraction की मैंने एक डीप video बनाई है जो कि मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक दिया है, आप वहाँ से जाकर उसको प्रॉपरली चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारा अगला टॉपिक क्या है? टाइप्स ऑफ fraction. क्या है हमारा टाइप? टाइप्स ऑफ fraction. कितने टाइप्स होते हैं हमारे पास? हमारे पास तीन टाइप्स होते हैं, proper, proper fraction, improper fraction, improper fraction, और तीसरा हमारे पास होता है मिक्स्ड fraction, ठीक है। अभी proper fraction क्या होता है? इसमें जो हमारा numerator रहता है, यानी कि जो हमारा ऊपर वाला पार्ट है numerator, वो छोटा होता है denominator से, लेस देन होता है denominator से, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल बोलिए फाइव बाय सिक्स। अभी फाइव हमारा क्या है? Numerator, और सिक्स क्या है? Denominator. आप देख सकते हैं इसमें जो ऊपर वाला पार्ट है वो नीचे वाले पार्ट से, यानी कि नीचे वाले number से छोटा है, ठीक है। ऐसे ही अगर हम कोई और एग्जाम्पल देंगे तो क्या रहेगा?
सिक्स बाय थर्टीन, ठीक है। Okay, improper fraction. Improper fraction क्या होता है? अब अपोजिट चलेंगे हम, जिसमें numerator ग्रेटर देन और इक्वल टू होगा denominator से। ऊपर ग्रेटर देन का साइन होता है, नीचे ये इक्वल टू का साइन लगता है, ठीक है, जिसमें numerator बड़ा हो जाएगा, ऊपर वाला पार्ट अब बड़ा हो जाएगा। जैसे कि इलेवन बाय सिक्स, अब इलेवन क्या है, सिक्स से बड़ा है, तो इलेवन बाय सिक्स हमारा क्या हुआ, improper fraction, ठीक है। अभी हम बोलेंगे फोर्टीन बाय फाइव, तो ये भी हमारा क्या है, improper fraction. क्लियर हो गया। proper fraction में क्या है, numerator छोटा होता है किससे, denominator से, और improper fraction में numerator बड़ा होता है किससे, denominator से, ठीक है। फिर हम बात कर रहे हैं हमारा मिक्स्ड fraction. मिक्स्ड fraction में क्या होता है, मिक्स्ड fraction में एक whole number होता है, ठीक है, और उसके साथ हमारा proper fraction ऐड होता है, proper fraction साथ में होता है। जैसे कि वन टू बाय फाइव, यहाँ पर ये जो वन है ये कंप्लीट है, तो ये वन मेरा whole number है, और उसके साथ में यहाँ पर ये टू बाय फाइव जो है वो proper fraction है, क्योंकि इसमें numerator छोटा है और denominator बड़ा है। तो whole number के साथ हमेशा क्या मिलेगा आपको, proper fraction मिलेगा, ठीक है। और कोई एग्जाम्पल दीजिए इसका, फाइव वन बाय टू, तो ये भी हमारा क्या है, एक मिक्स्ड fraction का एग्जाम्पल है, ठीक है। पर देखिए मैंने कुछ number लिखे हैं, जैसे कि two by three, seven by twelve, five by two, thirteen by seven, twenty six by thirty one, thirty five by fifty one, thirty two by nine, twenty nine by eleven, seventeen by thirty three, fifty one by twenty five. अब इन नंबर्स में से मुझे proper fraction और improper fractions को सेपरेट करना है कि कौन सा number proper fraction है और कौन सा number मेरा improper fraction है। ओके, तो चलिए हम देखते हैं। पहला हमारा number है टू बाई थ्री। हमें क्या देखना है कि numerator denominator से बड़ा है या छोटा। तो अब बताइए टू, टू हमारा numerator है, numerator हमारा denominator से छोटा है, तो ये हमारा कहाँ जाएगा, proper fraction में, ठीक है। उसके बाद है सेवन बाय ट्वेल्व, numerator छोटा है, स्मॉलर number है, numerator स्मॉलर है ट्वेल्व से, तो हमारा ये भी क्या हुआ, proper fraction. Then five by two, अब हमारा क्या है, फाइव टू से बड़ा है, बिग है, तो ये हमारा है improper fraction, ठीक है। Next thirteen by seven, thirteen हमारा क्या है, छोटा या बड़ा, कैसा number है, थर्टीन हमारा बड़ा number है, तो ये क्या होगा, improper fraction. हम किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, numerator को denominator के साथ कंपेयर करके बता रहे हैं। तो हमारा ये थर्टीन बिगर number था, किससे? सेवन से, इसलिए ये हमारा improper fraction है। ऐसे ही अब हमारा twenty six by thirty one जो है वो proper fraction हुआ। Thirty five by fifty one भी हमारा proper fraction हुआ। थर्टी टू बाय नाइन हमारा improper fraction, twenty nine by eleven हमारा improper fraction, seventeen by thirty three हमारा proper fraction, fifty one by twenty five हमारा improper fraction. तो हमने जितने भी proper fraction लिखे उन सब में हमारा न्यूमिनेटर जो है, ऊपर वाला जो number है वो नीचे वाले number से यानी कि denominator से छोटा है। और improper fraction में जितने भी हमारे ऊपर वाले number हैं वो सभी नीचे वाले यानी कि numerator denominator से सभी बड़े हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक proper fraction और improper fraction. ओके, अगर आपको video पसंद आई है तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर video को ज़रूर करें। और इसके बाद जो मैं नेक्स्ट video बनाऊंगी उसमें मैं आपको बताऊंगी कि fraction को कन्वर्ट कैसे करते हैं। Okay, have a nice day, thank you.